माय डियर स्टूडेंट, आज हम इस टॉपिक में बात करने जा रहे हैं कि how to prepare for board examination. ठीक है, अब हमारे board exam नज़दीक है, ठीक, ये नवंबर का महीना चल रहा है, ठीक है, नवंबर है, इसको मान लेते हैं कि नवंबर ख़त्म हो चुका है। अब आएगा दिसंबर, फिर आएगा जनवरी, फिर आएगा फेब। ठीक है, तो दिसंबर में कितने दिन हैं? इसमें थर्टी वन डेज़, इसमें भी थर्टी वन डेज़, इसमें है आपके ट्वेंटी एट डेज़, तो टोटल हमारे पास है नाइन्टी डेज़। अब हमें अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। अब तक हम, मैं मान लेता हूँ कि अब तक हमने नाइन्टी परसेंट सिलेबस ख़त्म कर दिया होगा, कहीं कहीं पूरा हो गया होगा, कहीं रिवीजन चल रहा होगा। तो हमने जो किया अभी तक, ठीक है, तीन महीने बचे हैं हमारे पास, हमने अब तक जो किया है उसका हमारे बोर्ड में उससे जो है हमें इससे फ़र्क पड़ेगा कि अब हम रिवीजन कैसे करते हैं। ठीक, जैसे मान लीजिए अभी हमने मैथ पकड़ लेते हैं, हम अपने मैथ देख लिया, हमने मैथ का कोर्स हमने ख़त्म कर दिया। ठीक, बच्चे एन सी आर टी करते हैं, ठीक है, एन सी आर टी करते हैं, R D Sharma, R D Sharma कर लेते हैं, ठीक है, R S Agarwal, R S Agarwal, ठीक है, कंपोजिट, कंपोजिट मैथ, ठीक। तो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा करने की, लेकिन हमारा जो बोर्ड पैटर्न है वो एन सी आर टी के हिसाब से चलता है। तो मैं आपको प्रेफर करूंगा कि चार बुक एक साल में करने से अच्छा है कि आप एक बुक एन सी आर टी पकड़ो, उसको चार बार रिवाइज करो, उसको चार बार उसका रिवीजन करो, ठीक है। और अब अपने टाइम शेड्यूल पूरा पैक कर लो, पूरी तरह नया शेड्यूल बना लो और इसमें एकदम अपना जो है फिक्स कर लो कि मुझे कौन सा सब्जेक्ट कितना पढ़ना है, ठीक है। इसमें मैथ, साइंस ये तो आप लोगे ही, बाकी एस एस टी, हिंदी, इंग्लिश इनको भी नहीं छोड़ना है। अगर आपने मैथ और साइंस को रोज़ आपने शेड्यूल दे रखा है कि हाँ मुझे दो घंटे पढ़ना है मैथ और साइंस, और ठीक है, तो ऐसा करना कि वीकली, वीकली में आप दो या तीन दिन ऐसा बनाना जिसमें आप एस एस टी, इंग्लिश या हिंदी को भी देना, क्योंकि हमारे जो है परसेंटेज हमारी जब सब में नंबर आएंगे तब परसेंटेज हमारी बढ़ेगी। एक चीज़ ध्यान रख लो, अब जो है शादियों का अभी सीजन चल रहा है, अब आप शादी, पार्टी, बर्थडे इन सबको छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि सिर्फ तीन महीने हैं हमारे पास, ठीक। तो पूरा फोकस स्टडी, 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 तीन चीज़ करनी है, रिवीजन, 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 ठीक है, ओनली रिवीजन। तो आप जितनी बार रिवीजन करोगे वो हमें हमारे जो है परसेंटेज के नज़दीक हम जाएंगे, उतनी नज़दीक जाएंगे हम, ठीक। जैसे हमारा एक घंटा पढ़ रहे हैं हम, लगातार पढ़ रहे हैं हम, तो एक घंटा आपने पढ़ा तो पाँच मिनट का ब्रेक लो, क्योंकि लगातार भी नहीं करना है हमको, क्योंकि आंखें सब कुछ जो है हमें ये भी ध्यान देना है। तो एक घंटा पढ़ा, पाँच मिनट का ब्रेक लिया, हल्का राउंड मार के आए, आंखों में पानी मारा, ठंडा पानी रखा, कुछ खाने के आइटम्स रख लिए, ठीक है, फिर स्टार्ट किया, फिर पाँच मिनट का ब्रेक एक घंटे बाद। तो ऐसा करके आप कंटिन्यू जो है पाँच छः घंटा लगातार पढ़ सकते हो, क्योंकि सिर्फ तीन महीना, तीन महीना अगर हमने दे दिया तो ये टेंथ और ट्वेल्थ में जो है आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, आपको अच्छे स्कूल में, कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। तो देखते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, best of luck.